आज Street Style Egg fry बना रही हूँ, जो खाने में बहुत यम्मी लगा था, तो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे अंडे लिए हैं हमने और दस अंडे लिए हैं, तो देसी अंडे हैं और साथ में जो नॉर्मल अंडे मिलते हैं वो भी रखे हैं। तो आपको पहचान में आ रहा होगा, जो नॉर्मल अंडे हैं बड़े दिख रहे हैं और देसी अंडे छोटे दिख रहे हैं। हम देसी अंडे को बॉयल होने के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पे सस्पेन लिया है, सस्पेन में बॉयल करने के लिए देसी अंडे को रख देते हैं। तो एक बार में छः अंडे को रख दिया है, छः अंडे हैं मेरे पास, बॉयल कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा पानी डालकर इस अंडे को धो लेते हैं, क्योंकि बॉयल करने से पहले हम अंडे को धोकर डालते हैं बर्तन में। अब इस बर्तन में पानी डाल दिया है दो गिलास भरकर, ताकि अंडे डूबे रहे, इतना ही पानी डालना है। और थोड़ा सा नमक डालकर इसे उबलने के लिए रख दिया है। पंद्रह से बीस मिनट में अंडे उबल जाएँगे। तो यहाँ पे अंडे उबल गए हैं और इसे हल्का ठंडा भी कर लिया है। अब इसे हम छील लेते हैं अंडे को, और साथ में हमने जो नॉर्मल अंडे रखा था तो उसे भी उबाल लिया है, देसी भी और ये नॉर्मल अंडे जो आते हैं वो भी। तो आपको साइज में पता चल रहा होगा बड़ा छोटा। और इसे हम सारे अंडे को इसी तरह से छील लेंगे, आराम से छिल जाते हैं अगर अच्छे से बॉयल हुआ होगा तो। तो अब इसे हम काट लेते हैं, दो पीस में डिवाइड करेंगे अंडे को, या चाकू से काटिए या आप धागा से भी काट सकते हैं, धागा से भी बहुत आराम से कट जाता है। तो यहाँ पे हम चाकू से अंडे को दो दो पीस में काट लेते हैं। सारे अंडे को हमने काट लिया है। तो अब इसे हम फ्राई करेंगे। चाहे तो आप इसी तरह से नमक काली मिर्च डालकर खा सकते हैं, बहुत यम्मी लगेगा। हमें फ्राई पैन में यहाँ पे सरसों तेल डाला है और इसे अच्छे से फैला लेंगे तेल को पूरे बर्तन में। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो अब इसमें डाल दीजिए कटा हुआ अंडे। तो अंडे को इस तरह से नीचे वाले भाग जो कटा है उसको नीचे रखेंगे, इसे पीले वाले जो भाग होते हैं उसे नीचे साइड रखेंगे और इसे इस तरह से डालते जाएंगे पूरा। और जो अंडे मैं डाल रही हूँ इधर उधर बिखर रहे हैं, तो अंडे पूरे नहीं आ रहे, तो इसे हम छोलनी से इसे एडजस्ट कर लेते हैं ताकि अंडे और इसमें आ जाए। इस तरह से जमा लेते हैं अंडे को। जमाने के बाद दो तीन पीस और आ गए हैं तो उसे भी हम डाल देते हैं और इसे इसी तरह से हल्का सा इसे फ्राई होने देते हैं। जब दो मिनट बाद इसके ऊपर डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो प्याज को फैलाते हुए डालिएगा इस तरह से चारों साइड से। दो यहाँ पे प्याज को बारीक काट कर इसे हम डाल दे रहे हैं फैलाते हुए। आधा शिमला मिर्च को बारीक काट कर इसे भी हम डाल दिए, साथ में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा शिमला मिर्च का भी। और दो से तीन हरी मिर्च बारीक काट कर डाल दिया है फैलाते हुए। और दो से तीन मिनट बाद जब हल्का सा नीचे से ब्राउन हो जाए अंडे, तो इस तरह से हल्के हाथ से एक एक करके इसे हम अंडे को पलट देंगे चनौट से पलटा से। जैसे मैंने पलट दिया है, जैसे नीचे से दिख रहा होगा कैसे ब्राउन हो गया, हल्का लाल हो गया है अंडे और टूट भी नहीं रहे हैं। तो हल्के हाथ से इसे पलटते जाएंगे।
और अब ऊपर से डाल देंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। नमक यहाँ पे फैलाते हुए डालेंगे, या आप इसमें काला नमक भी डाल सकते हैं या सफ़ेद नमक डाल सकते हैं। काला नमक भी डालेंगे, बहुत यम्मी लगेगा टेस्ट में। और इसे ऊपर से थोड़ा सा भुना हुआ Jeera powder डाल दीजिए और थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर डाल दीजिए। पसंद है तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं, पर जीरा और काली मिर्च मैंने डाला है, बहुत यम्मी लगेगा। और इसे अच्छे से मिला लेंगे और ऊपर से एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल इसे हल्के हाथे से मिला लेंगे अंडे को, ताकि अंडे टूटे नहीं। तरह से हल्के हाथे से मिलाते जाएंगे अंडे को कि नमक और मसाले अच्छे से एक साथ मिक्स हो जाए तरह से। और इसे हम दो से तीन मिनट तक और फ्राई करेंगे। दोनों साइड से अंडे क्रिस्प हो जाए और प्याज भी हल्का सा मुलायम हो जाए। तो दो से तीन मिनट तक हम इसे भून लिया है बीच में चलाते हुए। और ऊपर से मैंने डाल दिया हरा धनिया और इसे मिला लेंगे अच्छे से। और ये लीजिए एग फ्राई प्याज के साथ तैयार हो गया है। कितना यमी बना है, आप यकीन नहीं करेंगे। खाएंगे ना इस तरह से बनाकर तो आप जो प्लेन वाले खाते हैं वो सारे नहीं भूल जाएंगे। इसी तरह से खाएंगे, बहुत यमी टेस्टी लगता है। आप एक बार इस तरह से बनाकर फ्राई कर कर खाइएगा, आप सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे। बहुत बहुत यमी लगेगा, आप यकीन नहीं करिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा। बाय बाय, फिर मिलते हैं एक अगली वीडियो में।